कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, बात अपने देश का हमारा कार्यक्रम है वो हमेशा उन मुद्दों की बात करता है जिनका सीधा सरोकार आम जनता से है और हमारे देश से है। तो दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं वो हमारे देश की साठ परसेंट आबादी यानी युवाओं की है। दोस्तों, युवा जो होते हैं वो किसी भी देश के विकास के आधार होते हैं। कहते हैं जिस देश में सबसे ज़्यादा युवा आबादी होती है उस देश की जो विकास की दर है वो लगातार बढ़ती जाती है और वो देश विकास के पथ पर लगातार अग्रसर होता है, ऐसा मानना है और ऐसा होता भी है, क्योंकि युवा युवा ही हर विकास के कर्णधार होते हैं, हर योजना के कर्णधार होते हैं और देश जैसे जैसे आगे बढ़ता है उसका सारा दामोदरार जो एक कितना एक आधार वो युवा ही होता है। पर देश में आज युवा की स्थिति क्या है वो की छिपी नहीं है। सब जानते हैं कि आज देश में युवाओं को केवल वोट बैंक माना जाता है, केवल उनको अलग-अलग माध्यमों से भ्रमित किया जा रहा है, उनको नए-नए उपहार दिए जा रहे हैं, नए-नए लुभावने वादे दिए जा रहे हैं, पर उन देश के युवाओं का जो अब तक अगर स्थायी रूप से कोई निराकरण या समाधान है वो अब तक नहीं होता है। सरकार आती है, वादे करती है, सबसे पहले वादे जो करती है वो होती है युवाओं की नौकरी का, कि नौकरी हम सबसे ज्यादा देंगे, और नौकरी की जब बात आती है तो नौकरी मिलती नहीं है। हमारा देश जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे हम इक्कीसवीं सदी में चरण में प्रवेश किए हैं, वैसे वैसे हमारी चीज़ें जो हुए हैं, जो प्राथमिकता है वो कम हो गई हैं और अन्य चीज़ों की प्राथमिकता बढ़ गई है। जैसे व्यवस्था होती थी पुराने समय में पेंशन, वो पेंशन की व्यवस्था खत्म हो चुकी है। प्रतियोगी परीक्षा लगातार इतना कॉम्पिटिटिव हो गई हैं कि उनसे पार पाना हर एक की बस की बात नहीं। और साथ ही साथ उसमें जब आरक्षण लागू होता है तो आरक्षण से स्थिति और गंभीर हो जाती है और देश के युवाओं में इसका एक रोष भी है। खैर, यहाँ हम बात आरक्षण की नहीं करेंगे क्योंकि आरक्षण अलग मुद्दा है। यहाँ हम बात करने बैठे हैं युवाओं की, कि जो हमारे देश की साठ परसेंट आबादी, जो देश के विकास के कर्णधार हैं, उनका आज क्या हाल है, क्या कहते हैं युवा और क्या युवाओं की स्थिति है, देखते हैं हमारी ये रिपोर्ट।
जो है आजकल देख लीजिए, जैसे पढ़ाई के नॉलेज में देख लीजिए सर, हर एक जगह घूस चल रही है। अच्छे लोग पास नहीं हो पा रहे, जो पास होकर क्वालिफाई होते हैं उनको आगे रोक दिया जाता है। जो भी जैसे आप देखेंगे कि हर जगह पैसे का मुद्दा हो रहा है। कहने को तो सरकार में स्ट्रिक्ट दिखाया जाता है, मगर कोई स्ट्रिक्ट नहीं है।
किस मुद्दों पे काम करें?
अपेक्षा ये रहते हैं कि सर जो है जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो भी जैसे भी हमारी ज़रूरत की हमें सही सही जो है सही जो है नॉलेज दे या जो भी हमें जो है सुविधाएँ खाली बताए नहीं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, ये हमें लड़ाए नहीं, बस खाली जो जो हमें ज़रूरत हो वो हमें जो है।
हमारी अपेक्षा तो यही रहेगी कि सरकार जो मुद्दा अपना सामने लेके आती है कि जैसे कि आप देख रहे हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी जनरेशन बढ़ रही है और एरिया वाइज सब डेवलप हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो उस हिसाब से क्या कहते हैं सरकार को भी डेवलप होना चाहिए, ना कि ये पीछे की सोच लेके चले, ठीक है। आप जिसे समझ सकते हैं कि बहुत से स्टूडेंट वगैरह रहते हैं जो अपनी लाइफ बेटर जीना चाहते हैं, आगे कुछ करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, ठीक है। तो उनको पीछे से घसीटा ना जाए। कहने का मतलब ये है कि जो पीछे से घसीट लेते हैं, कुछ लोग आते हैं बीच में, जैसे बोले तो पॉइंट में बीच में आ जाते हैं दलाल, ठीक है। तो वो जो है कुछ बंदों को, कुछ चीज़ों को ऐसा दिखाते हैं कि वो पीछे हो जाते हैं कि उनकी मेहनत और उनकी सफलता जो करना चाहते हैं वो वो आगे नहीं दिखती है उनको। ये सरकार को सोचना चाहिए इस बात पे कि स्टूडेंट अगर मेहनत कर रहा है, ग्रेजुएट है, तो उसके थ्रू, उसके अकॉर्डिंग उसको क्या कहते हैं जॉब प्रोवाइड करे, ना कि उसको पीछे खींचे। कि मान लीजिए एक कॉलेज का बंदा है तो वो उसको जॉब, मतलब उस कॉलेज में उसकी पावर ज़्यादा है, कॉलेज की पावर ज़्यादा है, तो स्टूडेंट के पास जॉब आ रही है, और कुछ कॉलेजों की पावर कम हो जाती है तो उस पर जॉब उनको नहीं मिल पाती है। तो उनको उस बराबर के लेवल पर सरकार लेके आए, क्योंकि सरकार अपने देश चला रही है, अपना देश चला रही है, और अपने सामने जो कहते हैं उनके यहाँ सब दिखते हैं, स्टूडेंट वगैरह दिखते हैं, अपने देश के स्टूडेंट हैं। तो अपने देश को बढ़ाने के लिए पहले अपने देश के बच्चों को उनके बारे में सोचें और उसके बाद सरकार फिर दूसरे मुद्दे पर आए, क्योंकि जिस हिसाब से एरिया डेवलप हो रहा है उस हिसाब से स्टूडेंट अपना काम बहुत अच्छे से करना चाह रहा है, जो कर नहीं पा रहा है।
मैं युवा हूँ और मैं अपने बहुत ही मित्रगणों के साथ में बैठता हूँ। बहुत चर्चाएँ होती हैं कि इस सरकार ने क्या किया, पिछली सरकार ने क्या किया, मगर जो युवाओं का मत है वो ये है कि इस बार अखिलेश भैया को ही मौका देना चाहिए।
नहीं नहीं यु, युवा युवा क्या सोचता है?
युवा को आज की डेट में रोज़गार चाहिए है। जैसे पिछली सरकार में अखिलेश जी ने लैपटॉप वितरण किया है और लोगों को सुविधाएं दी हैं, तो वो चीज़ें नहीं है आज की डेट में। जो मेरा सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि आज की डेट में जो एक कैटेगरी है जनरल, ओबीसी और एससी, एससी, एसटी, आज की डेट में जनरल कोई बंदा है तो उसको अगर एक फॉर्म भरना है तो उसको देने पड़ते हैं पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये। ओबीसी का भी यही हाल है, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये देने पड़ते हैं। जबकि एससी एसटी में क्या है, उसको बिना कोई पैसा दिए वो आसानी से फॉर्म भर सकता है। पुराने ज़माने में जो एससी एसटी पे जो अत्याचार हुआ है उसका हम लोग खिलाफ हैं, मगर आज की डेट में जो युवा हैं, जनरल हैं चाहे ओबीसी, ऐसा सबके बाप अंबानी नहीं है कि वो हज़ार रुपये फॉर्म भर सकें। तो ग- सरकार को ये देखना चाहिए कि हर क्लास के लोग हैं आज की डेट में, पढ़ना चाहते हैं, गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हैं, उनको फॉर्म भरने हैं, बट इतने महंगे कॉस्टली फॉर्म है कि लोग प्रॉपर तरीके से अपना फॉर्म ही नहीं भर पाते हैं। तो एक सरकार से मेरा अनुरोध यही है कि अगर स्टूडेंट को आप कुछ बेनिफिट देना चाहते हैं तो जितने भी एग्जामिनेशन फॉर्म आते हैं गवर्नमेंट के, उसमें सबसे ये अच्छा करें कि सब स्टूडेंट्स के लिए कैटेगरी बना दें, या फिर जिसका जो भी घर में उनकी आय का सबके पास डेटा रहता है तो उसकी आय के विभाजन के हिसाब से लोगों को फैसिलिटी दी जाए कि वो एग्जामिनेशन का जो फॉर्म है वो उस तरीके से लोगों को आय के को देखते हुए उस तरीके से उसको बेनिफिट मिले। पहला। दूसरा, रोज़गार। आज की डेट में ऐसे रोज़गार की बात करें तो बहुत दिक्कत है। कोविड के बाद से बहुत से लोग आज की डेट में मेरे बहुत मित्रगण हैं जिनकी नौकरी छूट गई है। प्राइवेट सेक्टर में भी एक छोटी सी दस हज़ार की जॉब के लिए भी हज़ारों लोग कैंडिडेट आते हैं, उसमें से भी घूस चलती है, सोर्स चलता है। तो सरकार से एक और अनुरोध है कि रोज़गार के लिए भी कुछ ना कुछ बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स या जो भी युवाओं हैं, सबके लिए करें।
देखिए, हम लोग का जो मेन मेन वो है वो यही है कि सरकार अब जो भी आए, चाहे बीजेपी आए या कांग्रेस आए या कोई भी आए, वो हम लोग को सबसे पहले रोज़गार का रोज़गार दिलाए यहाँ पे क्योंकि लखनऊ में अगर आप देखेंगे तो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं। हम लोग भी यहाँ पर कितने टाइम से काम कर रहे हैं, UTTAR PRADESH में काम कर रहे हैं, यूपी में ही हैं पिछले आठ दस सालों से मैं लखनऊ में, मगर यहाँ पर जॉब की कोई फैसिलिटीज़ नहीं रहती। लोग दिखाते हैं कि हाँ यहाँ पर फैक्ट्रीज इतनी सारी आ गई हैं, कंपनीज इतनी सारी हैं, मगर एक तो यूपी में अभी वर्क कल्चर वैसा नहीं है कि जहाँ पर हमें लगे कि नहीं हम लोग के लिए अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो बिल्कुल भी नहीं है यूपी में। हर बार हम लोग को ये लगता है कि नहीं इतनी सारी मतलब कंपनीज आ रही हैं तो पोजीशंस भी आएंगी, बट ऐसा होता नहीं है, सब इंटरनल सिर्फ दिखाने के लिए लगता है। तो मेरा तो मेन वही है कि यहाँ पर जॉब्स आनी चाहिए, जॉब्स बहुत सारी आनी चाहिए जहाँ ताकि यहाँ के लोगों को बाहर का मुँह ना देखना पड़े।
देखिए, एम्प्लॉयमेंट एक तो होना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट मस्ट है। बहुत मतलब पेपर्स में बहुत सारी आती हैं, पोजीशंस आती हैं, अ, सारे मतलब अ, बहुत सारी जगह पे आती है, गवर्नमेंट में आती है, प्राइवेट्स में आती है, बट कहीं भी ऐसा भी नहीं लगता है कि कहीं भी रिक्रूटमेंट्स हो रहे हैं, किसी को अपॉर्चुनिटी मिल रही है। Because end of the day her employment के लिए आदमी आज भी भटक रहा है, हर चीज़ों के लिए। हम लोग एचआर में हैं, हम लोग कॉल्स करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं, बट उसमें यही सब आता है कि हम जॉब नहीं है, को, को पढ़े लिखे लोग हैं आज की डेट में, बट उनके पास सही एक जगह नहीं मिल रही जहाँ से वो अपना करियर जो है बिल्डअप कर सकें।
आने वाली सरकार से मेरी यही युवाओं के लिए अपेक्षा है कि वो मतलब युवाओं के लिए अच्छा करें, रोज़गार के संसाधन बनाएं और मतलब जॉब की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा लाएं और इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएं। इसके अलावा जो है जितने भी आईटी कंपनीज हैं, जो भी प्राइवेट हब्स हैं, उन्हें बढ़ाएं लखनऊ के अंदर, तो अपने स्टेट के अंदर, तो उससे युवाओं को रोज़गार का अवसर मिलेगा, अच्छा अवसर मिलेगा।
और सर <clears throat> जो अभी योगी जी की सरकार है, हालांकि जो है योगी ने काम कोई ख़ास नहीं किया है, तो हम तो यही चाहते हैं आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी की सरकार बने 2022 में। सपोर्टर नहीं है, लेकिन उन्होंने युवाओं के लिए बहुत कुछ किया है और वो खुद एक इंजीनियर हैं, तो वो हर पढ़े लिखे नौजवान की उस आ, मतलब भाषाओं को समझते हैं, उनकी अंतरात्मा को समझते हैं। उनसे रोज़गार के अलावा अपेक्षा ये रखते हैं कि मतलब जो है जो भी जैसे को मतलब घूस घूसखोरी खोरी ना हो, इसके अलावा मतलब जो है चिकित्सा और सुविधाएं बेहतर हों और मतलब जो है ट्रांसपोर्टेशन बेहतर हो, यही हम अपेक्षा करते हैं जो आने वाली सरकार से। और <clears throat> जो अभी वर्तमान सरकार है उसने हालांकि कुछ खास नहीं किया है, तो इसलिए हमारी जो उम्मीदें हैं वो अखिलेश यादव जी पे ज़्यादा टिकी हुई हैं।
जो है आजकल देख लीजिए।
ठीक, तो आपने सुने युवाओं की अलग अलग मत कि युवाओं युवाओं का कहना है कि सरकार आती है, वादे करती है, पर रोजगार के मामले में कुछ नहीं होता। दोस्तों, यहाँ पर देश के हम बात करते हैं तो हमारे देश में कई राज्य हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, बहुत छोटे हैं, पर जो रोजगार की सब समस्याएं हैं वो उन राज्यों में ज़्यादा है जहां पर आबादी सबसे ज़्यादा है। ज़ाहिर तौर पर बात है, जहां पर आबादी ज़्यादा होगी वहां पर रोजगार की समस्या सबसे ज़्यादा होगी। पर यहाँ पर स्थिति ये है कि हम तरह तरह की योजनाएं बनाते हैं। हम कहते हैं कि अगर हम UTTAR PRADESH की बात कर लें तो तमाम तरह की योजनाएं हैं, तरह तरह के योजनाएं बनाई जाती हैं, क्रियान्वयन की जाती हैं कि हम स्वरोजगार को बढ़ावा देंगे, पर कितने स्वरोजगार लगते हैं? आज भी कहा जाता है कि UTTAR PRADESH की औद्योगिक राजधानी कानपुर है, तो हम कानपुर पर डिपेंड क्यों हैं, क्यों उस पर निर्भर हैं? हम क्यों नहीं सोचते हैं कि जितने UTTAR PRADESH के पचहत्तर जिले हैं वो सारे औद्योगिक राजधानी कहलाएं? ऐसा क्यों नहीं होता? UTTAR PRADESH की सरकार बोलती है ODOP, one district one product, यानी एक जिला एक उत्पाद। उसके लिए भी अगर हम उस जगह को प्रमोट करें, उसको बढ़ाएं, तो कम से कम हर जिले में कुछ बेहतर प्रसंस्करण लग सकते हैं, कुछ बेहतर कंपनियां लग सकती हैं, कुछ बेहतर फैक्ट्रियां लग सकती है, तो कम से कम उस जिले की बेरोजगारी की समस्या तो कम हो सके। हम क्यों ये नहीं सोचते कि युवा ही भविष्य के आधार हैं? हम क्यों उनको अपना अमूल्य समय, अपनी अमूल्य योजनाएं नहीं देते हैं? लगातार फिर भी युवाओं की उपेक्षा होती आती है कि केवल युवाओं की उपेक्षा हो रही है, उनको केवल राजनीति रूप में देखा जाता है, वोट बैंक रूप में देखा जाता है। और इसके साथ ही अगर राजनीति की बात कर लें तो राजनीति में बड़ी भागीदारी मिलती है। लोग तो पचपन साल, पचास साल में भी अपने आप को युवा बोलते हैं कि युवा नेता है, ये कैसे युवा है, मेरी समझ से बाहर है। और केवल और केवल वोट बैंक माना जाता है कि हाँ आबादी बड़ी है, जल्दी हमारी भावनाओं में बहेंगे और हमको वोट देंगे, तो इसे वोट बैंक माना जाता है और इनको आगे बढ़ाने के लिए कोई भी प्रयास नहीं किए जाते। केवल बातें, केवल बातें, योजनाओं का दिखावा और मामला वही धाक के तीन पात। और अब भी अपनी जगह देश के युवा तलाश रहे हैं कि उनकी जगह क्या है। अब भी वो समस्याओं से ग्रसित हैं और केवल उनको मिलते हैं इसके बदले में बड़े बड़े वादे कि वादे हो गए हैं काम हो जाएगा, वादे हो गए हैं काम हो जाएगा, और केवल केवल उपहार के सहारे समर्थन मांगा जा रहा है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इनको भविष्य का आधार माना जाता है, फिर इनके लिए कुछ क्यों नहीं किया जाता है? इनके लिए वो व्यवस्था क्यों नहीं बनाई जाती है कि जिससे इनकी समस्या हल हो सके? क्यों इनको केवल राजनीति में एक वोट बैंक माना जाता है, राजनीति में इनको भागीदारी नहीं मिलती है? हम ये नहीं सोचते हैं कि अगर युवा नेतृत्व रहेगा कुछ बेहतर करेगा, पर हमारे देश में अब भी युवा माना जाता है पचास साल के लोगों को, यानी जो प्रौढ़ हो चुके हैं उनको युवा माना जाता है। पैंतालीस साल के ऊपर जो नेता है वो अपने आप को युवा बोलते हैं। ये कैसे युवा है? जब देश के में अपने आईएएस पीसीएस जैसी बड़ी परीक्षाओं के लिए अपनी उम्र निर्धारित किए हैं, क्लर्क के लिए उम्र निर्धारित किए हैं, प्रोफेसर के लिए उम्र निर्धारित किए हैं, तो फिर हम ऐसे व्यवस्थाओं के लिए, राजनीति के लिए हम युवाओं को क्यों आगे लाना नहीं चाहते? क्यों पचास साल के नेता अपने आप को बोलते हैं कि हम युवा नेता हैं? कैसे युवा हैं? यानी दस साल बाद वो वरिष्ठ नागरिक हो जाएंगे और अपने आप को दस साल पहले बोलते हैं युवा। तो मेरा ऐसे युवा नेताओं से यही अनुरोध है कि कम से कम अगर आप युवा हैं तो युवा बने, केवल दिखावे के युवा ना रहें। उम्र है सैंतालीस पचास साल की और बोलते हैं कि हम युवा नेता हैं। खैर, ये हमारा टॉपिक नहीं है, हमारा मुद्दा नहीं है। यहाँ पर मुद्दा है कि हम अगर युवाओं को लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं तो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? केवल युवाओं को बहलाने का मामला किया जा रहा है, उनको फुसलाया जाता है, उनको लुभावने वादे दिए जाते हैं। कांग्रेस, मैं बात करता हूं कांग्रेस की। कांग्रेस स्कूटी दे रही है, लड़की हूं लड़ सकती हूं, स्कूटी दे रही है, शिक्षा दे रही है, चालीस परसेंट टिकट दे रही है, पर उन राज्यों में कांग्रेस ने युवाओं के लिए क्या किया है जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकार है? केवल आप UTTAR PRADESH में ही ये लुभावने वादों के साथ क्यों आए हैं? समझ से बाहर है। और क्यों इनके युवा इनकी बातों में आएगा? क्यों इनको समर्थन दिया जाएगा? आपने जिन राज्यों में आपकी सरकार है वहां आपने कितनी महिलाओं के लिए आपने सीटें दी है, कितनी महिलाओं को आपने स्कूटी दी है, कितनी महिलाओं के लिए आपने काम किया है, कितनों को रोजगार दिया है, इसका डाटा कोई देना नहीं चाहता है। केवल नई बात लेके आए हैं, लड़की हूं लड़ सकती हूँ, ठीक है, लड़की हूं लड़ सकती हूँ। हमारे देश की नारी अपने आप में एक महान मसाल है, क्रांति की मसाल है। वो जहां खड़ी हो जाएगी वहां पर अपने आप में वो सक्षम है। उसको बताने की जरूरत नहीं है कि लड़की हूं लड़ सकती हूं। पर आप अपने उन राज्यों की बात करें जहां पर आपने अगर किया है तो उसका डाटा प्रस्तुत करें कि आपने महिलाओं के लिए किया है, आपने युवाओं के लिए किया है।
आम आदमी पार्टी आती है, बिजली की बात करती है, युवाओं के रोजगार की बात करती है। आ, आप बताइए कि आपने अपने जहां पर आपकी सरकार है दिल्ली में, आपने कितने युवाओं को रोजगार दिया है, आपने वहां कितने उद्योग लगाए हैं, कितने स्वरोजगार आपने लगवाए हैं, क्या व्यवस्थाएं की है युवाओं के रोजगार के लिए? कोई डाटा इनके पास नहीं है, कोई डाटा इनके पास होता ही नहीं है। ना राज्य में जाते हैं, नहीं युवाओं में बातें करते हैं, नहीं व्यवस्था करते हैं, और युवाओं का वोट हमको चाहिए। समाजवादी पार्टी बात करते हैं कि चलो हमने रोजगार दिया, आपने क्या व्यवस्था दी? क्यों देश, क्यों प्रदेश के पचहत्तर जिलों में औद्योगिक राजधानी नहीं बन पाई? क्यों पचहत्तर जिलों में स्वरोजगार नहीं लग पाए? क्यों बढ़िया फैक्ट्री नहीं लग पाई? क्यों वहां के लोग अलग अलग, जो वहां के गांव के लोग हैं वो अलग अलग शहरों में पलायन करने को मजबूर हैं? वो क्यों दिल्ली जाते हैं? वो क्यों गुजरात जाते हैं काम करने के लिए? इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब देना पड़ेगा देश के जो शासन के और जनता के प्रतिनिधि यानी नेताओं को। क्या आप योजना बनाते हैं, फिर उन लोगों को क्यों बाहर जाना पड़ता है काम के लिए? क्यों आपने अपने जगह पे ही, अपने प्रदेश में ही, अपने जिले में ही, अपने स्थान पे ही आपने स्वरोजगार को बढ़ावा नहीं दिया कि जो आदमी गुजरात, अहमदाबाद, मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता नौकरी करने जा रहा है, केरल जा रहा है, वो आपके क्षेत्र में अपने घर पर ही रोजी रोटी कमा सके, स्वाभिमान की जिंदगी जी सके। पर ये व्यवस्थाएं, योजना इनके तो माध्यम इनके दिमाग में है ही नहीं, क्योंकि इनको केवल एक चीज सूझती है, वो है केवल युवाओं के सहारे राजनीति। बसपा की बात कर लें, कितना रोजगार दिए पता नहीं। कांग्रेस की बात कर लें, रोजगार दिए पता नहीं। सत्ता सत्ता की बात कर लें, चाहे केंद्र सरकार की बात हो और चाहे UTTAR PRADESH राज्य सरकार की बात हो, आप ओडीओपी लेके आए, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ले आए, बहुत अच्छी बात किया, बधाई उसके लिए। पर आपने वो प्रयास क्यों नहीं किए कि सारे जिलों में ओडीओपी को बेहतर रूप से आप प्रोन्नत कर सकें, वहां पर इतना ओडीओपी की तरह आप फैक्ट्रियां या वो लगा सकें जिससे कि वहां के कम से कम उस जिले के युवाओं को नौकरी के लिए कहीं दूर ना जाना पड़े। सरकारी नौकरी इतनी ज्यादा है नहीं, कंपटीशन सबसे ज्यादा है और उसमें भी आरक्षण है, तो कम से कम जो युवा है, जो पढ़ लिख के निकल रहा है, उसके लिए कोई नौकरी तो होनी चाहिए। संस्थान पढ़ाते हैं, बड़े बड़े संस्थान यहाँ पर हैं। आज के डेट में संस्थानों के केवल व्यवसायीकरण हुआ है, पर संस्थान बताएं कि उनके बाद जब लड़के निकलते हैं तो जो अच्छे लड़के होते हैं, बहुत हुनर वाले होते हैं, वो तो बड़ी बड़ी कंपनियों में चले जाते हैं, विदेश भी चले जाते हैं। पर जो मध्यम वर्ग के लोग हैं, जो मध्यम वर्ग के जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, युवा हैं, उनके लिए क्या? पर युवाओं के लिए केवल और केवल एक ही बात होती है कि आप वादे लीजिए। नौकरियां होती है, सबको पता है कि अब नौकरियां होती है, नौकरियों पहले परीक्षा होती है, परीक्षा के बाद इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू का कोई उसमें मामला आ जाता है तो मामला कोर्ट में चला जाता है, फिर मामला कोर्ट में जाकर कोर्ट आदेश देता है, तब जाकर नियुक्ति होती है। यानी जो नौकरी अठारह उन्नीस में लगनी चाहिए थी वो जाके बाईस में लग, लग पा रही है। और कई लोग ऐसे हो जाते हैं परीक्षार्थी जो समय तक उम्रदराज हो जाते हैं, यानी ओवर एज हो जाते हैं उस नौकरी की अर्हता के हिसाब से।
तो सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि अगर हम नौकरी दे रहे हैं या अगर हम व्यवस्था कर रहे हैं तो उनको तत्काल प्रभाव से ऐसी प्रक्रिया क्यों नहीं बनाते हैं कि कोई दिक्कत ना हो और लड़कों को जो भी अभ्यर्थी है उसको नौकरी मिल जाए, उसकी जो प्रक्रिया है उसको फॉलो करे और नौकरी उसको मिल जाए। पर यहां पर व्यवस्था होती है कि पहले परीक्षा होती है, इंटरव्यू होता है, फिर कोर्ट होता है, कोर्ट का आदेश होता है, फिर सरकार उस पर समीक्षा करती है और जब कोर्ट पूरी तरह से उसको आदेश दे देता है कि इसको नियुक्ति की जाए, तब कहीं सरकार जाकर उसकी नियुक्ति करती है। तो मैंने आपको बताया ना कि प्रक्रिया कैसी हो चुकी है। परीक्षा, इंटरव्यू, पहले मैं प्री, फिर मेन, फिर आपका इंटरव्यू, फिर कोर्ट और फिर जाके आदेश। अब भी कई ऐसी प्रतियोगिताएं हैं, परीक्षाएं हैं, उनके अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और प्रदर्शन कहीं दिल्ली में होता है, कभी राजस्थान में होता है, कभी Uttar Pradesh में होता है। आप लगातार देख रहे हैं किस तरह से बच्चे प्रदर्शन कर रहे हैं नौकरियों के लिए। कहीं ना कहीं झोल झाल तो है। अगर भर्ती निकली है तो उसके भरने के प्रयास क्यों नहीं किए जाते? एक सिंपल एजेंडा आयोग क्यों नहीं बनाता है कि हमको इतनी भर्ती निकली, इतनी भर्ती का इतने समय में हम उसको उसकी भर्ती प्रक्रिया को पूरा करना है। वो भर्ती प्रक्रिया लगातार टलती जाती है। जो जिम्मेदार है वो मौन रहते हैं और इसका खामियाजा भुगतता है, वो भुगतता है आज का हमारा देश का युवा, जो हमारे देश का कर्णधार है विकास का, वो केवल केवल आज इन सरपरस्तों के कारण, इन जो लोग हैं, जो जिम्मेदार लोग हैं, जो शासन प्रशासन में बैठे हुए हैं, वो कुछ करना नहीं चाहते हैं और देश का युवा उनकी करनी को भुगत रहा है और अब भी बेरोजगार भटक रहा है। यहां पर मैं किसी सरकार या शासन पर आरोप नहीं लगा रहा हूं। मेरा मानना केवल इतना है कि अगर आप व्यवस्थाएं कर रहे हैं तो उनकी समीक्षा क्यों नहीं की जाती है? आप उस जगह को बेहतर क्यों नहीं करते हैं? आप उस व्यवस्थाओं को बेहतर क्यों नहीं करते? अगर एमएसएमई लगनी है तो क्यों नहीं लग पा रही है? और इसके अलावा सबसे जटिल प्रक्रिया तो मैं आपको मैं आपको ध्यान जरूर दिलाना चाहूंगा, वो है हमारे यहाँ की ऋण प्रक्रिया। हमारा तमाम तरह की योजनाएं चलती है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, मुख्यमंत्री रोजगार योजना। और जब रोजगार योजना में अभ्यर्थी जाता है, अपनी फाइल लगाता है, उसका इंटरव्यू होता है जिला उद्योग केंद्र में, वो पास भी हो जाता है। और पास होने के बाद जब वो उस फाइल को लेके बैंक में जाता है तो बैंक वाला बोलता है भैया ये कम है, ये ज्यादा है, ये कागज कम है, ऐसा है। वो उस प्रक्रिया को इतना उलझा देता है कि जो अति उत्साह से जिला उद्योग केंद्र से अपनी फाइल लेके सोच के चला था कि मैं अब मैं रोजगार मांगने नहीं जाऊंगा, मैं लोगों को रोजगार दूंगा, इस उत्साह के साथ जब वो बैंक जाता है तो बैंक उसको मालूम पड़ता है कि ऋण लेना सबसे जटिल प्रक्रिया है। वो ऋण जिसको बड़े-बड़े देश के जो बड़े बड़े उद्योगपति खा गए, जिन्होंने पैसा भी नहीं चुकाया और भाग गए। उदाहरण आपके सामने, मुझे नाम बताने की जरूरत नहीं है। वही ऋण जब युवाओं को आगे बढ़ाने के लिए आता है तो प्रक्रिया इतनी जटिल हो जाती है कि वो अब भी सोचते हैं कि नौकरी करना ही बेहतर है, हम रोजगार देने वाले नहीं बन सकते हैं, क्योंकि प्रक्रिया इतनी जटिल है, इतने कागज जटिल है, इतना उनको उलझा दिया जाता है, इतना उनसे मॉर्गेज मांगा जाता है, सिक्योरिटी मांगी जाती है कि आखिरी में आके उनकी उम्मीद दम तोड़ देती है और वो फिर वही रोजगार देने वाले ना बन के रोजगार लेने वाले बन जाते हैं। और ये हमारे देश में सबसे बड़ा विकास का पतन जो है वो यहीं से शुरू हो जाता है। हमारे देश में जिले क्यों नहीं उपज पाते हैं, युवाओं की सोच आगे क्यों नहीं बढ़ पाती है, सबसे उसका कारण यही है कि देश की जो ऋण की प्रक्रिया है बड़ी जटिल है। अगर आपके कॉन्टैक्ट है, अगर आपके संबंध है, अगर आपका सोर्स है तो आपका ऋण हो जाएगा, आपका सोर्स नहीं है, अगर एक सामान्य प्राणी है, सामान्य युवा है, तो आपको ऋण लेने के लिए नाकों तले चने चबाने पड़ जाएंगे, तब जाके आपको ऋण मिलेगा। वो भी कैसे मिलेगा ये आप जानते हैं, और जो फैक्ट्री लगाएगा या जो काम करेगा वो जानेगा। हम यहाँ बातें बड़ी बड़ी करते हैं, चाहे बड़ी बड़ी रैली होती है, जनसभा होती है, पर यहाँ सबसे बड़ी बात यह है कि हम उन देश के आधार यानी युवाओं को जिसके सहारे देश प्रगति करता है उसको अपने एजेंडे में शामिल क्यों नहीं करते। हम रोजगार को शामिल करते हैं, हम बातों को शामिल करते हैं, हम मंदिर को शामिल करते हैं, हम हॉस्पिटल को शामिल करते हैं, हम मस्जिद को शामिल करते हैं, हम धर्म को शामिल करते हैं, पर हम कर्म को शामिल क्यों नहीं करते? हम क्यों नहीं कहते हैं कि देश के युवाओं को आज रोजगार की जरूरत है? हम क्यों नहीं कहते कि रोजगार की व्यवस्था ऐसी बनाई जाए? आप सबको सरकारी नौकरी नहीं दे सकते। इस एक कटु सत्य को देश की सरकारों को समझना पड़ेगा, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, आप सबको सरकारी नौकरियां नहीं दे सकते, क्योंकि देश की कई गुना बड़ी आबादी पास आउट होकर निकलती है हर साल, उतने आपके पास नौकरियां नहीं है। पर कम से कम हम उन युवाओं को स्वरोजगार तो लगा सकते हैं। हम क्यों नहीं सोचते हैं कि अगर एक युवा एक रोजगार लगा लेगा तो कम से कम बीसों लोगों को रोजगार दे सकेगा, तो कम से कम बीस लोगों की समस्या तो हल होगी। हम क्यों देश के प्रत्येक जिले को औद्योगिक रूप से मजबूत क्यों नहीं करना चाहते हैं? हम क्यों उस, उस जिले की जो महत्वपूर्ण चीज होती है, जो महत्वपूर्ण उत्पाद है, हम क्यों उसको बढ़ावा नहीं देते हैं? ये सब जगह है, ऐसा नहीं है कहीं हमारे देश में पर्यटन जो है वो आगे है, कहीं हमारे देश में कष्टकारी आगे है, कहीं हमारे हमारे देश में खाना आगे है। हर एक जगह का एक अपना महत्व है, एक अपनी व्यवस्था है, एक अपनी हुनर है, पर उन हुनर को देख के कोई भी योजना नहीं बनाई जाती। हम केवल योजना बनाते हैं देश के युवाओं को बताने के लिए कि हम ये व्यवस्था लेके आ रहे हैं, पर उन व्यवस्थाओं में आप कैसे मैनेज करेंगे ये किसी को नहीं पता। ठीक, अब सबसे बड़ी बात यह है कि हम लगातार बोलते हैं कि युवाओं को नौकरी देंगे, हम लगातार बोलते हैं स्वरोजगार लगवाएंगे, एमएसएमई का वादा करते हैं, नौकरी का वादा करते हैं, व्यवस्था का वादा करते हैं, सुरक्षा का वादा करते हैं, अलग अलग योजनाओं का वादा करते हैं। पर इन योजनाओं के बीच में वो योजनाएं पूरी कितनी हो रही, समीक्षा कोई नहीं करता। ये और ये स्थिति देश के सभी राज्यों में है, और खासतौर से उन राज्यों में जो आबादी की स्थिति से और क्षेत्रफल की स्थिति से बहुत बड़े हैं, चाहे UTtar PRADESH हो, चाहे राज-, राजस्थान हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे पंजाब हो, चाहे हरियाणा हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन व्यवस्थाओं के बीच में हम युवा को एक आधार क्यों नहीं मानते, हम क्यों उनको अलग अलग व्यवस्थाओं में आगे नहीं करना चाहते हैं, हम क्यों उनको राजनीति में सक्रिय नहीं करना चाहते कि अगर युवा आएगा तो वो एक सही फैसला लेगा, एक उत्साह के साथ फैसला लेगा, वो समझेगा। क्योंकि जब कहते हैं ना, जब तक आपके खुद को उसकी पीड़ा नहीं होगी तब तक आप दूसरी पीड़ा कैसे समझेंगे। जब एक युवा राजनीति में सक्रिय होगा तो समझेगा कि देश की जरूरत क्या है, देश के युवा की जरूरत क्या है। यहाँ पर लोग, वो युवा अपने आप को बोलते हैं जो लगभग लगभग पचास पैंतालीस साल से ऊपर जा चुके हैं, वो बोलते हैं हम इसके देश के युवा नेता हैं, तो उनको पता ही नहीं कि युवा क्या होता है। तो जिस देश को युवा ही नहीं पता, जिन लोगों को युवा ही नहीं पता, वो देश के युवाओं के लिए क्या करेंगे। बात करते हैं अलग अलग व्यवस्थाओं की, बात करते हैं अलग अलग योजनाओं की, पर योजनाओं के माध्यम से युवाओं को कैसे लाभ होगा, कैसे हम युवाओं को नौकरी देने वाला बना सकेंगे, ये इसकी चर्चा कोई करना नहीं चाहता है। इसकी चर्चा सबसे ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर, अगर, क्योंकि अगर देश का युवा नौकरी देने वाला बनेगा तो जो, जो आपकी बेरोजगारी की समस्या है वो स्वतः खत्म हो जाएगी। किसी युवा को किसी प्रदर्शन नहीं करना पड़ेगा, किसी राज्य सरकार के आने गिड़गिड़ाना नहीं पड़ेगा, ना ही अपने हक, हक के मानने के लिए कूदना पड़ेगा। वो स्वयं नौकरी करने की जगह दूसरों को नौकरी बंद करने वाला बन, बन सकेगा। पर इसके लिए जरूरी है सरकार की तरफ से उसको सहयोग मिले। जो ऋण प्रक्रिया इतनी जटिल है, उसको ऋण प्रक्रिया, ऋण प्रक्रिया को इतना बेहतर किया जाए कि आम युवा, जो एक युवा है, जो स्किल्ड है, जो हुनरबाज है, जिसके अंदर हुनर है, वो जा सके और अपना एक अलग से काम शुरू कर सके और कई युवाओं को नौकरी दे सके, जो सबसे अच्छा कदम होता है बेरोजगारी की समस्या को खत्म करने पर। हमारे देश में युवाओं को केवल और केवल एक वोट बैंक माना जाता है, एक ऐसा वर्ग माना जाता है जिसको आसानी से लुभावने भावों से भ्रमित करके उनका समर्थन मांगा जा सकता है। क्योंकि जिस तरह से सोशल मीडिया सक्रिय है, आज के युवा इसी तरह से फंसते नजर आ रहे हैं। उनको अलग अलग वादे करके लैपटॉप, स्मार्टफोन, स्कूटी और तमाम चीज़ें देके जनता के जो प्रतिनिधि हैं वो लुभाते हैं और उनका समर्थन मानते हैं। पर मेरा एक निवेदन देश के युवाओं से भी है कि आप इन वादों में ना आए और आप स्वयं एक सशक्त माध्यम बने कि जिसके देश की सरकारें हैं वो आपकी बात को सुने, उनसे कहें कि नहीं, मुझे आपकी नौकरी नहीं चाहिए, आप ऐसा माध्यम बनाएं, ऐसी योजना बनाएं कि हम स्वयं रोजगार देने वाले बने। क्योंकि सबके लिए सरकारी नौकरी मिलना इस समय संभव नहीं है। और ख़ास तौर पे दूसरा निवेदन मेरा जो तमाम देश की सरकारों से है, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, कि आप ऐसी व्यवस्था बनाएं कि देश का युवा वो भ्रमित ना हो और उसको केवल वोट बैंक ना मानकर उसको चाहे राजनीति हो और चाहे समाज नीति हो, चाहे वर्ग नीति हो और चाहे लोक नीति हो और चाहे आर्थिक नीति हो, सभी को सक्षम हो सके, स्वाभिमानपूर्ण जिंदगी जी सके और वो खुद एक उत्पाद लगाकर, खुद उत्पाद को डेवलप कर कर और एक स्वरोजगार लगाकर दूसरों को रोजगार दे सके। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार किसी बड़े मुद्दे पर मुलाकात होगी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।